हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में एसएससी जीडी के फिजिकल के बारे में। 9 मई का रिव्यू है BSF kishanganj 2 के बारे में। देखिए आशुतोष दुबे जी हैं जो कि रोहतास जिला से हैं और सोनू जी हैं जो कि औरंगाबाद से हैं। इनसे मेरी जानकारी बात हुई है और इन्हीं से मैं आपको रिव्यू आपके पास पहुंचा रहा हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए किशनगंज 2 के बात करें हम तो पहले हाइट चेस्ट हुआ है। हाइट चेस्ट में लगभग 40 बच्चे फेल हुए हैं और सबसे बड़ी बात वही है कि जो नाटा वाले आदमी है वही फेल किए हैं इन चालीसों को। जो यहाँ पे आपको पता होगा एक नाटा व्यक्ति है, एक लंबा व्यक्ति है, दो व्यक्ति चेस्ट हाइट नाप रहे हैं और 40 जो चेस्ट हाइट में फेल हुए हैं, जो नाटा व्यक्ति है वही उन्होंने ही उनको फेल किया है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि कैसे हम नाटा और लंबे व्यक्ति के पास जाएँ, तो मैं आपको बता देता हूँ। सुमित जी ने हमको बताया है बढ़िया से। देखिए वहाँ पर दो लाइन लगता है, ठीक है। तो वहाँ पर जो फौजी लाइन लगा रहे हैं उनसे बोलिए कि मेरा चेस्ट हाइट कम है, मुझे ऐसा कीजिए ना कि मैं लंबा वाला में चल जाऊँ, इस तरह से मुझे लगा दीजिए। उनसे आप पूछिए, ठीक है, उनसे आप कहिए तो आपको खुद ही वो लगा देंगे, ठीक है। और थोड़ा सा अपना भी दिमाग यूज कीजिए। देखिए कि किस साइड आपको लंबा वाला व्यक्ति और नाटा वाला व्यक्ति दिख रहे हैं, उस साइड आप जाने का कोशिश कीजिए, ठीक है। तो आप उस तरह से आप अपना चेस्ट हाइट में पास हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक ही बैच रनिंग कराया था, 244 का बैच, जिसमें से 132 पास हुए थे। लगभग 8 बजे आपका रनिंग कराया था, ठीक है। और आपका एग्जिट है जो 12:30 में करा दिया था। कुछ और इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए जो ये आशुतोष दुबे जी हैं जो रोहतास के हैं, वो जो लंबे व्यक्ति थे उनके पास लगे थे। तो इनसे मैंने पूछा कि आपका चेस्ट हाइट कितना लगा, तो इन्होंने बोला कि जितना घर पे आता था उतना ही लगा। 83 से 89 का घर पे आता था उतना ही वहीं पे उनका चेस्ट हाइट नापा है, ठीक है, कोई अलग नहीं किया है। इनसे मैंने पूछा कि ये जो थे वो नाटे व्यक्ति के पास लग चुके थे, मतलब मौका नहीं मिला क्योंकि ये शुरू में ही थे, तो ये नाटे व्यक्ति के पास ही चले गए थे। इनका घर पे चेस्ट 82 से 87 ऐसे ही आता था आराम से इनका चेस्ट। अभी इनका क्या किया है कि इनका 80 से 86 करके इनको पास किया है, ठीक है। और हाइट जितना आता था हाइट एक्यूरेट उतना ही मापा है, लेकिन जो चेस्ट है इनका सोनू जी का वो आपका 80 से 86 कर दिया, ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको सोनू जी की तरफ से मिला है। जैसे देखिए अगर आप रनिंग लास्ट में आते हैं, जब देखिए लास्ट में 2 किलोमीटर पर एक सरदार जी खड़े हैं, वो, वो आपको दिखते हुए मिल जाएंगे, तो समझिए कि यहाँ से आपका 2 किलोमीटर और बचा हुआ है, ठीक है। और आपको 700 मीटर पे एक और सरदार जी मिलेंगे, तो समझिए वहाँ से आपका 700 मीटर बचा हुआ है। वो बता रहे थे कि वहाँ पे खड़े हैं। और लास्ट में जब आपको एक सरदार जी मिलेंगे, आपको जब देखेंगे 30 से 40 सेकंड बचा हुआ रहेगा टाइम, तो आपके साथ दौड़ेंगे और आप अगर उनके साथ दौड़ जाइएगा तो आप उन, आपको वो पास करा देंगे, ठीक है। वो वही एवरेज में लेके चलते हैं। अगर सरदार जी दौड़ते हुए आपको दिख जाए तो समझिए कि आपका टाइमिंग 30 से 40 सेकंड बचा हुआ है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो जो इन्फॉर्मेशन मिला है आपको मैं बता दिया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ठीक है। धन्यवाद।